हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा php कोर्स से रिलेटेड 158 tutorial है और इस कोर्स में आप php का एक नया फंक्शन सीखने वाले हैं, json_decode। देखिए, इससे पिछली वीडियो में हमने एक फंक्शन सीखा था जिसका नाम था json_encode। ये बिल्कुल उसका अपोजिट फंक्शन है। देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक जेसन का डाटा है जो कि एक ऑब्जेक्ट फॉर्म में है, इसको हम कन्वर्ट करना चाहते हैं php array या php object में। तो उस, उसके लिए हमारे पास यहाँ पे php के अंदर एक फंक्शन आता है जिसको हम कहते हैं json_decode। json_decode के अंदर बेसिकली हमारे को दो पैरामीटर पास करने होते हैं। देखिए, जो सबसे पहला पैरामीटर होता है वो होता है ऑब्जेक्ट का नेम, मतलब कि जहां से भी हमारे पास ऑब्जेक्ट आ रहा है, बेशक वो थर्ड पार्टी यूआरएल हो या हमारी खुद की वेबसाइट पे कहीं पर यूआरएल हो जहां से हमें जेसन मिल रही है। और उसके साथ में हमें यहाँ पे देना होता है एसॉक। एसॉक क्या होता है? ये होता है एसोसिएटिव एरे। इसके अंदर बेसिकली हमारे पास दो ही वैल्यूज होती हैं, ट्रू या फॉल्स। अगर हम इसके अंदर ट्रू पास कर देते हैं तो ये हमारे को एक एसोसिएटिव एरे रिटर्न करता है और बाय डिफॉल्ट जो इसकी वैल्यू होती है वो होती है फॉल्स। अगर हम इसे दे ना दें एक ही बात है, मगर ये हमारे को रिटर्न करता है एक php का ऑब्जेक्ट। आइए इसका एक छोटा सा एक एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए हमारे पास एक वेरिएबल है और उसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट सेव करवाया है। ये देखिए कुछ इस फॉर्म में, ये एक json object है। अब इसको मैं एरे में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं इसके लिए एक वेरिएबल लेता हूँ एर नाम से और उसके अंदर फंक्शन यूज करूंगा json_decode। यहाँ पर मैंने देखिए दो पैरामीटर पास किए हैं। सबसे पहला हमने जो यहाँ पर वेरिएबल लिया है वो हमारा json object नाम का वेरिएबल है। उसके बाद मैंने यहाँ पर पास कर दिया ट्रू, जिसका मतलब ये जो फंक्शन है कि हमारे को एक एसोसिएटिव एरे रिटर्न करेगा। और एरे की वैल्यू को अगर हम देखना चाहते हैं तो उसके लिए हम php के अंदर एक फंक्शन यूज करते हैं प्रिंट आर। तो यहाँ पर ये मैंने अपना जो एरे है इसको मैंने यहाँ पे पास कर दिया, तो ये हमारे को कुछ इस तरीके की आउटपुट देगा। ये देखिए, इसने हमारे को एक एरे बना दिया, जबकि ये था जेसन का एक ऑब्जेक्ट। तो ये था बिल्कुल एक सिंपल एग्जाम्पल। इसको रियल लाइफ में हम कैसे यूज करते हैं आइए देखते हैं प्रैक्टिकली। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना एक प्रोजेक्ट ओपन कर लिया जिसका नाम है जेसन हाइफन डिकोड। अब इसके अंदर हमने यहाँ पर एक फोल्डर बनाया जेसन नाम से, जिसके अंदर हमने यहाँ पर एक जेसन की फाइल बनाई है माई डॉट जेसन। ये देखिए ये फाइल है जिसमें कुछ रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, चार पांच रिकॉर्ड्स हैं। इसमें अलग अलग वैल्यूज आ रही हैं, आईडी है, नेम है, एज है और सिटी है। अब इस सेम डाटा को मैं अपनी php की फाइल के अंदर रीड करना चाहता हूँ, मतलब कि php की हेल्प से मैं इसे यहाँ पे शो करना चाहता हूँ अपने वेब पेज के अंदर। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था, हमने जेसन के डाटा को वहां पर jQuery की हेल्प से शो किया था वेब पेज के अंदर, मगर यहाँ पर हम शो कर रहे हैं इसे php की हेल्प से। तो देखिए उसके लिए सबसे पहले मेरे को क्या करना है, मैं सबसे पहले जो ये हमारा जेसन की फाइल है इसका सारा डाटा को यहाँ पे लेकर आना है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ जेसन स्ट्रिंग, और इसके अंदर आकर मैं अपनी इस वाली फाइल का पाथ दूंगा जो है माई डॉट जेसन। तो देखिए उसका फोल्डर का नाम है वो है जेसन, उसके बाद माई डॉट जेसन। ये देखिए अब इस फाइल को रीड करने के लिए मैं अपना फंक्शन यूज करूंगा फाइल गेट कंटेंट्स। यहां सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बना लेता हूं जेसन डाटा, और इसके अंदर आकर मैं अपने इस वाली फाइल का पाथ यहाँ पे पास कर देता हूँ। अगर आपको इस फंक्शन के बारे में नहीं पता तो मैं ऊपर आई बटन पर इसका एक लिंक दे दूंगा, जहां से जाके आप वीडियो देख सकते हैं कि कैसे ये किसी भी फाइल का डाटा गेट करके ले आता है। तो ये क्या करेगा फंक्शन, ये इस वाली फाइल के अंदर जोन सा भी जेसन का डाटा है उस सबको फैच करके इस वाले वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगा। तो यहाँ पर हमारे पास अब जेसन का डाटा तो आ चुका है, अब इसको हमने कन्वर्ट करना है एरे के अंदर। तो यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ डॉलर ए आर आर, मतलब कि एरे, और यहाँ पे मैं अपना फंक्शन यूज करूंगा json_decode. और यहाँ पर मेरे को दो पैरामीटर लेने हैं। सबसे पहला पैरामीटर है वो है जेसन, तो यहाँ पर ये हमारे पास आ चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पे पास कर दूंगा ट्रू, क्योंकि मेरे को एसोसिएटिव एरे चाहिए। अब इस एरे की वैल्यू को मैं प्रिंट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं अपना फंक्शन यूज़ करूँगा php का प्रिंट आर। यहाँ मैं अपना एरे नाम का वेरिएबल को पास कर देता हूँ। अब इसकी फॉर्मेटिंग को सही रखने के लिए मैं इसको प्री टैग के अंदर डाल देता हूँ और इसको कॉपी करके नीचे क्लोज भी कर देता हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पे मैं फाइल को सेव करके आपको पहले ब्राउज़र में चेक कराता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर मैंने पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर हमारे पास सारा का सारा एरे बन के आ चुका है। ये एक मल्टी डायमेंशनल एसोसिएटिव एरे है। देखिए बाहर तो इंडेक्स एरे बन रहा है और उसके अंदर एसोसिएटिव एरे बन रहा है। ये देखिए, तो आपने देखा कि कैसे जेएस इनकोड ने हमारे जेसन के ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर दिया एरे में। अब इसको अगर मैं टेबल फॉर्म में दिखाना चाहता हूँ तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं इस वाले कोड को तो कमेंट कर लेता हूँ और यहाँ पर सबसे पहले मेरे को टेबल टैग यहाँ पे शुरू करना है। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर इको ले लेता हूँ और उसके बाद मैं सिंगल कोट के अंदर टेबल टैग लिख लेता हूँ। इसके अंदर मैं बॉर्डर दे देता हूँ, सेल पैडिंग और विड्थ। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको बॉर्डर दे दिया वन पिक्सल का, सेल पैडिंग दे दी टेन पिक्सल और विड्थ दे दी हंड्रेड परसेंट। अब इसको मैं क्लोज भी कर देता हूँ और उसके लिए मैं यहाँ दोबारा से इको लिख लेता हूँ। अब इसके अंदर आकर यहाँ पर मेरे को अपना फॉर ईच का लूप चलाना है, क्योंकि जब भी मैं एरे को प्रिंट करना चाहता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास आता है फॉर ईच का लूप। अब मैं यहाँ पर कौन सा एरे प्रिंट करना चाहता हूँ, वो है ए आर आर। तो इस वेरिएबल को मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ एज। अब यहाँ पे मैं अपना फंक्शन यूज़ करूँगा जिसका नाम है लिस्ट। फॉर ईच को लिस्ट के साथ हम कैसे चलाते हैं इस पे भी मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है। अगर आपने नहीं देखी है वो वीडियो तो मैं ऊपर आई बटन पे उसका एक लिंक दे दूंगा, जहां से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब इसके अंदर आकर हमारे को क्या करना है, हमारे को जोन सी भी एरे के अंदर कीज मिल रही है एसोसिएटिव एरे के अंदर, उसको यहाँ पे लिखना है। मैं एक बार आपको ब्राउजर में चेक करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास पहली की है वो है आईडी, फिर है नेम, एज और सिटी। तो मैं इन चारों के लिए अलग अलग वेरिएबल बनाना चाहता हूँ। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले मेरे को अपनी की का नाम लिखना है, वो है आईडी, और उसके बाद एरो ऑपरेटर लगा के यहाँ पर मैं इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर करा देता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर यूज़ कर लेता हूँ जो इसकी की है नेक्स्ट की नेम, और यहाँ पर भी इसको एक नेम देता हूँ वेरिएबल को नेम। उसके बाद मैं यहाँ पर ले लेता हूँ जैसे एज, और लास्ट में मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ सिटी। ये देखिए, तो ये मैंने अपना फॉर ईच लूप चला लिया, जिसके अंदर मैंने यहाँ पे फंक्शन यूज़ किया लिस्ट। मैंने लिस्ट फंक्शन इसलिए यूज़ किया ताकि कोड जो है वो काफ़ी छोटा हो जाए, नहीं तो हमारे को दो बार लूप चलाना पड़ेगा फॉर ईच का, नेस्टेड लूप जिसे कहते हैं हम। और यहाँ पर मैं इको कर देता हूँ जिसको मैं, मैं यहाँ पर प्रिंट करना चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पर टेबल हमने बाहर लिए थे तो अंदर ऑब्वियस सी बात है टी आर आएंगी, मतलब कि टेबल रो। तो उसके लिए मैं यहाँ पर डबल कोट्स ले लेता हूँ और यहाँ पर अपना टी आर टैग स्टार्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए हमारे पास चार वैल्यूज़ हैं, I D, name, as और सिटी। तो ऑब्वियस सी बात है उसके लिए भी हमारे को यहाँ पर चार टी डी लेने हैं। तो मैं यहाँ इसी को कॉपी कर लेता हूँ और इसको अगले तीन बार पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए अब इसके अंदर मेरे को क्या शो करना है, इन वाले वेरिएबल्स की वैल्यू। तो यहाँ पर मैं इसको पहले कॉपी कर लेता हूँ आईडी को, जो हमारे पास वेरिएबल आईडी है, और यहाँ पर करली ब्रेसेस लेके इसको पेस्ट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। अब मैं इसी को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। नेक्स्ट टीडी में मैं यहाँ पर डाल दूंगा नेम, उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूंगा एज, उसके बाद में लास्ट में जो हमारे पास वेरिएबल है वो है सिटी। ये देखिए, तो ये हमारा कोड जो है कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने क्या किया, हमने यहाँ पर सारा डाटा फैच किया जेसन का, उसके बाद उसमें लगाया json decode, जो कि जेसन के डाटा को एरे में कन्वर्ट कर रहा है, और उस एरे की वैल्यूज को प्रिंट करने के लिए यहाँ पर मैं अपना फंक्शन यूज कर रहा हूँ फॉर ईच लिस्ट फंक्शन के साथ। तो यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं हमारे पास सारा डाटा आ चुका है टेबुलर फॉर्म में। यहाँ पर हमारे पास आईडी आ रहा है, नेम आ रहा है, एज आ रही है और सिटी भी आ रहा है। तो इस तरह हम इस फंक्शन का यूज़ करते हैं json decode का। जब भी हम जेसन के डाटा को php की फाइल के अंदर शो करना चाहते हैं या किसी तरीके से भी उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं एरेज के अंदर, तो यहाँ पर हम यूज़ करते हैं json decode.
होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.